जसौर्गर जीरो पॉइंट के पास खाई में गिरी जीप, दो घायल चुराह के जसौर्गर जीरो पॉइंट के पास खाई में जीप गिरने से दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इनमें एक घायल को चमबा मेडिकल कॉलेज में फ्रात्मिक उपचार देने के बाद टांडा मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया है। दूसरा घायल चमबा अस्पताल में भरती है। घायलों की पहचान अनीश पुत्र सराज निवासी मंजीर और नावेद अली पुत्र रसीद मोहम्मद निवासी मंजीर के रूप में हुई। वह जीप लेकर वीरवार रात करीब 9 बजे शिकारी मोर से निकले थे। जीप अनीश चला रहा था। जसौरगर जीरो पॉइंट के पास पहुँचने पर चालक का अचानक गाड़ी पर नियंत्रन बिगर गया। इससे गाड़ी अनियंत्रित होकर गहरी खाई में जागिरी। गाड़ी को खाई में गिर्ता देखा सपास के लोग तुरंट मदद के लिए पहुँच गए। घटना की सूचना मिलते ही नक्रोर पुलिस चौकी की टीम भी घटना स्थल पर पहुँची। पुलिस ने स्थानिय लोगों की मदद से घाईलों को खाई से निकाल कर नागरिक अस्पताल तीसा पहुँचाया। यहाँ प्रात्मिक उपचार के बाद उन्हें चमबा मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया। रात को एम्बुलेंस के जरिये घाईलों को चमबा मेडिकल कॉलेज लाया गया। यहाँ उपचार के बाद भी नावेद अली की हालत में ज्यादा सुधार नहीं हुआ क्योंकि दुरघटना में उसे गंभीर चोट लगी थी। इसके चलते चिकित्सकों ने उसे उपचार के लिए टांडा मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया। परिजन देर रात को उसे लेकर टांडा रवाना हो गए। घटना के कारणों का पता लगाने के लिए पुलिस ने मौके पर जाकर छानबीन कर ली है। चश्मदीदों के साथ घायलों के बयान भी कलंबद किये गए है। जांच पूरी होने के बाद ही हादसे के कारणों का पता लग पाएगा। पुलिस अधीक्षक अभिशेक यादव ने घटना की पुष्टी की है।